हेलो गाइस, कैसे हैं आप लोग? स्वागत है आप लोगों का फिर से मेरे एक नए वीडियो में। आज मैं आप लोगों को बताऊंगा गाइस कि iQOO Z7 Pro phone को आप लोग कैसे पावर ऑफ कर सकते हो। अगर आपके पास एक iQOO Z7 Pro phone है और इस फ़ोन को जो आपको स्विच ऑफ करना है, अगर आपका power button जो है इस पर लॉन्ग प्रेस करने से स्विच ऑफ का ऑप्शन नहीं आ रहा है या आपका जो power button है गाइस वो ख़राब हो चुका है टोटली, तो कैसे आप लोग अपने इस फ़ोन को स्विच ऑफ कर सकते हो विदाउट power button पे क्लिक किए गाइस। तो आज के वीडियो में मैं ही बताऊंगा आप लोगों को, इसलिए वीडियो को लास्ट तक देखिए और अगर वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को भी सब्सक्राइब ज़रूर से कर लीजिए। तो चलिए गाइस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। विदाउट power button अपने फ़ोन को स्विच ऑफ करने के लिए आपको सबसे पहले जो है अपने इस फ़ोन के सेटिंग्स में जाना है। सेटिंग्स में जाने के बाद थोड़ा सा नीचे स्क्रॉल डाउन करेंगे तो आपको एक ऑप्शन देखने को मिलेगा गाइस शॉर्टकट्स एंड एक्सेसिबिलिटी का। तो इस शॉर्टकट्स एंड एक्सेसिबिलिटी के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद थोड़ा सा नीचे स्क्रॉल डाउन करेंगे तो आपको एक ऑप्शन मिलेगा गाइस एक्सेसिबिलिटी का। तो इस एक्सेसिबिलिटी के ऑप्शन पे क्लिक कर दीजिए। क्लिक करने के बाद थोड़ा सा नीचे स्क्रॉल डाउन करना है तो आपको एक ऑप्शन मिलेगा एक्सेसिबिलिटी मेनू का। तो इस एक्सेसिबिलिटी मेनू के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। क्लिक करते ही एक्सेसिबिलिटी मेनू शॉर्टकट का एक ऑप्शन आएगा। तो इस ऑप्शन को आपको ऑन करना है। ऑन करने के लिए यहाँ पर जो ये स्विच है इस स्विच पे क्लिक करेंगे। क्लिक करते ही अलाउ का ऑप्शन आएगा, अलाउ पे क्लिक करेंगे। गोट इट का ऑप्शन आएगा, गोट इट पे क्लिक कर देंगे। ऐसा करते ही जो ऑप्शन है वो ऑन हो जाएगा। ऑन होते ही आपके स्क्रीन में एक शॉर्टकट बटन देखने को मिलेगा। तो इस शॉर्टकट बटन पे आपको क्लिक करना है। क्लिक करते ही पावर का ऑप्शन आएगा, पावर पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पर देख सकते हैं स्विच ऑफ का ऑप्शन आ गया। यहाँ पर से आप लोग अपने फ़ोन को स्विच ऑफ कर सकते हो, वो भी विदाउट अपने power button पे क्लिक किए। तो कुछ इस तरीके से आप लोग अपने iQOO Z7 Pro phone को आप लोग स्विच ऑफ कर सकते हो विदाउट power button पे क्लिक किए। तो कैसा लगा गाइस आप लोगों को ये वीडियो? अगर वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को भी सब्सक्राइब ज़रूर से कर लीजिए। मिलते हैं कल एक नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।